अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम Asad Toor Uncensored में। आज जो हम बात करेंगे, एक तो जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो अहम मुलाकात हुई है, ये अहम बैठक किस लिए हुई और इसमें क्या गुफ्तगू हुई, क्या फ़ैसले हुए, क्या चीज़ें मद्देनज़र रखी गई, ज़रा इस पर बात करेंगे। इसके अलावा जो दूसरी चीज़ है वो मुल्क में दोबारा से एक टेक्नोक्रेट सेटअप की बात चल रही है जी, आ रही है टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट जी। शब्बर ज़ैदी साहब ने कहा जी दो दिन दो तीन दिन में फ़ैसला हो जाएगा और हमसे मुशावरत की गई है बुला के और उसमें गुफ्तगू की गई है। और आपको पता है साबिक चेयरमैन एफ बी आर रहे हैं शब्बर ज़ैदी साहब और PTI के दौर में, और जनरल Qamar Javed Bajwa की कंसेंट से आए थे, लेकिन कुछ ही अरसे में इस्तीफ़ा दे के चले गए। तकरीबन सात आठ माह का उन्होंने टेन्योर गुजारा। तो वो अब वो प्रेडिक्ट कर रहे हैं और वो बता रहे हैं कि जी वो ख़बर दे रहे हैं, बल्कि उन्होंने एयरवे पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि जी वो आ रहा है टेक्नोक्रेटिक सेटअप। असद कैसर साहब ने भी Hamid Mir साहब के प्रोग्राम में कहा कि हमें हुकूमती शख्सियत ने कहा कि आप टेक्नोक्रेट सेटअप ले आते हैं जो ज़रा तवील मुद्दती हो, जो सख्त फैसले ले और उसके बाद इलेक्शन में जाए। और जो खुर्रम दस्तगीर साहब हैं, जो एनर्जी मिनिस्टर हैं Pakistan के, फेडरल एनर्जी मिनिस्टर, उन्होंने भी कहा कि तस्दीक की असद कैसर साहब की बात की, लेकिन उन्होंने कहा कि जी इनफॉर्मली ये कहा गया था, कोई ऐसी कोई फॉर्मल चीज़ नहीं, ना कोई फॉर्मल तजवीज़ ज़ेरे गौर है इंटरम सेटअप, और वो भी टेक्नोक्रेट्स का ला के जो कि तवील मुद्दत के लिए आए और सख्त फैसले ले, तो वो एक चल रही है और इस बात को इस वजह से भी हवा मिल रही है। लेकिन हम आपको बताते हैं कि टेक्नोक्रेट सेटअप आ रहा है नहीं आ रहा है, हम आपको बताते हैं असल कहानी क्या है, ये भी बताते हैं। लेकिन इसमें वो जो हवा इस थ्योरी को बहुत मिल रही है वो इस वजह से मिल रही है कि आपको पता है एक सियासी हुकूमत मौजूद है और वो ऑलरेडी पिछले सात आठ माह में जो फैसले ले चुकी है उसने उसका बहुत सा सियासी नुकसान किया है, उसका बहुत सा जो पॉलिटिकल कैपिटल है वो बर्न हुआ है पिछले चंद माह में। तो अब वो मज़ीद सख्त फैसले लेने से घबरा रहे हैं, जबकि IMF कह रहा है कि जी नहीं, सख्त फैसले ही लो और जो मर्जी हो जाए सख्त फैसले लें। अब वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, पॉलिटिकल गवर्नमेंट के लिए आसान नहीं होता है ऐसे फैसले लेना। वो तो सोच के घबराते हैं कि भाई इसके क्या नताइज होंगे, अवाम तो हमें मार देगी कि इतनी महंगाई कर दी, कि इतना पेट्रोल कर दिया, अवाम ने थोड़ा ये बाय करना है कि ये फिस्कल डेफिसिट था और ये ट्रेड डेफिसिट था और ये जिसे कहते हैं इतने के फॉरेन रेमिटेंस थे, इतनी की इंपोर्ट्स थी, इतने की एक्सपोर्ट्स थी, इतना हम रेवेन्यू जमा कर रहे थे, ये टारगेट्स थे, फलान था, IMF का दौर। वो कहते हैं हम तो नहीं ये बाय करेंगे। वो कहेंगे भाई मैंने इतने का आटा लिया, इतने की चीनी ली, इतने का घी लिया, इतने का पेट्रोल लिया, भाड़ में जाओ, तुम लोगों ने मेरा सत्यानाश कर दिया, इतना मेरा बिजली का बिल आता था। तो वो घबराए हुए हैं। तो इस बुनियाद पर ये थ्योरी चल रही है कि फिर अब Technocrat Govt की ज़रूरत है जो आके सख्त फैसले ले, जिसके ऊपर सियासी बर्डन भी ना हो और जो आके जनाब के ये ना हो कि उसने अवाम से वोट लेने हैं तो उसको फिक्र हो कि कल वोट लेने जाऊंगा तो जूते खाएंगे, तो इसलिए बेहतर है वो आके सुकून से बैठे फैसले लें और चले जाएं। देखिए ये जो Technocrat Govt की जो Pakistan में हमेशा से जो फौजी इस्टेब्लिशमेंट है उनके सर पे ये सवार रहते हैं, techno Technocrat Govt, presidential system और गैर पार्लिमानी तरीका इंतखाब, ये सारा हमारे फौजी इस्टेब्लिशमेंट को बड़ा फैसिनेट करती रहते हैं ये सिस्टम्स। ओहो हो जी, ये पॉलिटिशियंस ये फैसले नहीं ले पाते, ये चोर होते हैं, फलान करते हैं, ये आते हैं ये डिलीवर नहीं कर पाते, ये इन्होंने वोट लेने होते हैं, फैसले लेते हुए डरते रहते हैं, टेक्नोक्रेट्स हों तो वो मुल्क चलाएं जी, फलान करें, ये करें, प्रेसिडेंशियल सिस्टम, ये उनको बहुत फैसिनेट करता है शुरू से। और इसी फैसिनेशन के चक्कर में उन्होंने एक इस मुल्क में यक निकाती जिसे कहते हैं ना, एक पार्टी सिस्टम भी लाने की कोशिश की है, वो PTI थी। उसके लिए उन्होंने दोनों जो बड़ी जमातें थी, पीपल्स पार्टी और PMLN को, उनको 2008 से लेकर 2018 तक कट टू साइज किया, उनके लीडर्स को लाइफ टाइम डिस्क्वालीफाई किया, फ्रिवलेस करप्शन केसेस में सबको अंदर करते रहे, आगे पीछे करते कि Imran Khan के लिए एक सुनिया हो जन गलियां ते फिर कल्ला विच Imran Khan फिरे वाला माहौल बन जाए और फिर हम लोग Imran Khan साथ के मिलकर अय्याशी करें और फिर बड़ी हुकूमत चलेगी और हम टेक्नोक्रेट्स ले आएंगे। और फिर वो Imran Khan के दौर में टेक्नोक्रेट्स लाए, शब्बर जैदी आए, रज़ा बाकिर आए, अब्दुल हफीज़ शेख आए, ये सब लोग वो लाए जो कि गैर सियासी शख्सियात थीं। ये फ़रोग नसीम को लाए, एक और जो शरीफुद्दीन पीरजादा है, बल्कि अगले दिन किसी ने कहा शरीफुद्दीन हराम, तो अच्छा वो आ, मतलब उन्होंने कहा कि फ़रोग नसीम वो शरीफुद्दीन पीरजादा था, फ़रोग नसीम शरीफुद्दीन हराम, तो वो उन्होंने कहा जी वो है। तो अब वो इस किस्म के लोगों को लेके आगे और आ, ये सब लोग उन्होंने जमा किए इसी थाली में चटे बटे सारे, लेकिन क्या मुल्क चला बताए ना कोई। आज आप जाके पूछिए जो उस वक्त की फाइनेंस टीम थी कि ये जो IMF अब तमाम फैसलों पर अमल दरामद पर जोर दे रहा है कि उसके बगैर हम नहीं मानेंगे और नहीं पॉलिटिकल गवर्नमेंट को स्पेस देने की वजह, उसकी वजह मौसूफ अब्दुल हफीज़ शेख हैं। कहते हैं कि जब IMF से असद उमर साहब को हटा के अब्दुल हफीज़ शेख साहब को, जिन Qamar Javed Bajwa ने जो साबिक आर्मी चीफ है उन्होंने इंपोर्ट किया IMF से, तो जब IMF से फाइनल मुज़ाकरात हुए तो IMF के साथ जो वो निगोशिएशन हुई उसमें जो ड्राफ्ट अंदर फाइनेंस टीम्स ने तैयार किया उसमें स्टेप वाइज जो IMF की कंडीशंस थी उन, उन पर अमल दरामद का कहा गया था कि पहले रिव्यू में ये कंडीशंस को मीट किया जाएगा, दूसरे रिव्यू में इन कंडीशंस को मीट किया जाएगा, तीसरे रिव्यू में इन कंडीशंस को मीट किया जाएगा। तो कहते हैं वो ड्राफ्ट जब बस अब्दुल हफीज़ शेख साहब के सामने आया तो उन्होंने IMF का कंट्राडिक्टर खुद कहा कि ये आपने क्या ड्राफ्ट में Pakistan के साथ कमिट कर लिया है, आपको नहीं पता ये मुल्क चीज़ें नहीं इंप्लीमेंट करता होता, पहली दफ़ा में ही जो इंप्लीमेंट करवानी है इनसे करवा लें, बा, बाद में नहीं करेंगे ये। तो IMF वालों ने कहा कि ठीक है, अगर इस मुल्क का फाइनेंस मिनिस्टर ये कह रहा है तो उन्होंने ड्राफ्ट उठा के ले गए, उन्होंने कहा चलो जी एक दफ़ा में इंप्लीमेंट करो, ठीक है। और उसके बाद फिर जो कबाड़ा निकला कि उस वक्त Imran Khan साहब की भी चीखें निकल गई, ये हमारे साथ हो रहा क्या है भाई, इतनी एकदम से महंगाई होगी, इतना रुपया गिर गया, ये सब कुछ हो गया, ये हुआ क्या है। तो वो Pakistan को वो कड़वी गोली उस वक्त बहुत, जिसे कहते हैं ना सिर्फ कड़वी गोली नहीं, वो बड़ा टीका भी लगाया गया Pakistan को उस वक्त अब्दुल हफीज़ शेख साहब की तरफ से, लेकिन मुल्क नहीं चला। तो फिर अगर यही शब्बर ज़ैदी साहब जब आए थे तो मैंने एक इकॉनमी के एक बहुत अच्छे जर्नलिस्ट हैं, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा कि कैसे हैं अब्दुल हफीज़ ये सॉरी शब्बर ज़ैदी साहब, उन्होंने कहा पॉलिसी मेकिंग में अच्छे हैं लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन में ज़ीरो हैं, ठीक है। और वही हुआ कि इनसे नहीं FBR चल सकी। तो अब बात यह है कि अगर तो इन लोगों पर अब बात आ गई है, और मेरी एक सीनियर जर्नलिस्ट दोस्त हैं and I know she is very sound, लेकिन उन्होंने वैसे ही मुझे लगता है कि सही चस्का फरोशी के लिए मुझे पूछा कि सर ये क्या Technocrat Govt की बात चल रही है, तो मैंने उन्हें जवाब दिया, मैंने कहा जी अगर शब्बर ज़ैदी, फ़र्रुख सलीम और इन लोगों से मशवरा करके इस मुल्क में Technocrat Govt लाने की तैयारी हो रही है ना, तो फिर अगर फौजी इस्टेब्लिशमेंट ने सोच लिया है कि उन्होंने शब्बर ज़ैदी से मशवरा लेना है, फ़र्रुख सलीम साहब से मशवरा लेना है, तो मैंने कहा जी आपको चाहिए कि फौरी तौर पे अगर आपके पास नेपाल का भी वैलिड वीज़ा ना इस मुल्क से निकल जाए। इसका मतलब इसका मतलब है जो ऑलरेडी Imran Khan का तजर्बा करके फौजी इस्टेब्लिशमेंट ने इस मुल्क के साथ किया, उसके बाद अब अगर एक Technocrat सेटअप भी वो लाने जा रहे हैं और वो भी इन लोगों से मशवरा करके लाने जा रहे हैं, तो इसका मतलब है वो इस मुल्क को तबाही के दहाने पर पहुंचाने के बाद अब दफन भी खुद अपने हाथों से करने जा रहे हैं। तो हमें दफन होने की ज़रूरत नहीं। तो जिस जिसके पास जहाँ का वीज़ा है, नेपाल का, ईरान का, बांग्लादेश का, भूटान का, सोमालिया का, निकल जाए। इवन के श्रीलंका जहाँ पर डिफॉल्ट हो चुका है वहाँ का भी वीज़ा तो निकल जाए। मतलब this is not, this is ridiculous कि ये जी Technocrat सेटअप आ रहा है। उसके बाद वजह आपको बताते हैं, कोई Technocrat सेटअप नहीं आ रहा, कोई नहीं आ रहा।
उसकी वजह है कि देखिए, गो के मुल्क के माशी हालात बहुत पतले हो चुके हैं। Pakistan का जो फॉरेन रिजर्व है 5.8 बिलियन डॉलर पर आ चुका है। इस वक्त Pakistan के पास जो स्टेट बैंक के पास जो डॉलर हैं, डॉलर के रिजर्व्स हैं 5.8 बिलियन डॉलर, वो जो कमर्शियल बैंकों के पास मौजूद फॉरेन रिजर्व हैं उससे भी कम है। आपने अभी एक अरब डॉलर अगले माह अदा करना है, ये पहले हफ्ते में, उसके बाद चार इशारिया आठ अरब डॉलर पर आ जाएंगे और आपने मार्च तक आठ अरब डॉलर से ज़्यादा बैरूनी कर्जा अदा करना है। तो आपके पास कहाँ से पैसे आएंगे जबकि आपके अकाउंट में चार अरब डॉलर पड़ा होगा और आपने सात अरब डॉलर और भी अदा करना होगा। तो देखें, ये सब हालात हैं, बहुत नाजुक हालात हैं। और माजरत के साथ फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब पता नहीं किस उसमें फिर रहे हैं और बार बार कह रहे हैं डिफ़ॉल्ट नहीं हो रहा और कुछ नहीं हो रहा, फलां नहीं हो रहा। भाई आप नहीं हो रहा ठीक है, आप ये भी तो बताएं ना कहाँ से आप पैसे लेके आ रहे हैं जो डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा, और ये जो आठ अरब डॉलर अदा करना है कहाँ से हम अदा करेंगे, वो हमें वो बताएं तो सही ना, वो वो पेपर शीट तो दिखाएं। सऊदीया से हम मांग रहे हैं, सऊदीया ने अभी तक हमें एक डॉलर नहीं दिया। चीन से मांग रहे हैं, एक एक डॉलर नहीं दिया उन्होंने। कतर से मांग रहे हैं, एक डॉलर नहीं दिया। यूएई से मांग रहे हैं, उसने एक कतर डॉलर नहीं दिया। तो कहाँ से वो पैसे आ रहे हैं जो हमें ये करने जा रहे हैं? और दूसरी तरफ आपसे डिसीजन लिया नहीं जा रहा कि आप कोई सख्त फैसले लें और IMF के किस तरह हो, क्योंकि ये तमाम ममालिक कह रहे हैं कि IMF का प्रोग्राम ट्रैक पे आएगा तो फिर हम आपको पैसे देंगे, क्योंकि IMF का प्रोग्राम पूरी दुनिया के लिए एक पॉजिटिव वेव होती है, एक पॉजिटिव वो जिसे कहते हैं ना वो जाती है, उसको सिग्नल जाता है, सॉरी पॉजिटिव सिग्नल जाता है पूरी दुनिया को कि भाई ये मुल्क, IMF अगर कह रहा है कि ये मुल्क चलेगा, हमारे प्रोग्राम को फॉलो करेगा, सख्त फैसले लेगा और मुल्क चला लेगा, तो it means ये मुल्क चल लेगा। और फिर वो आपको दूसरे ममालिक भी कर्ज देना शुरू करते हैं, दूसरे इदारे भी आपको कर्ज देना शुरू करते हैं। तो वो एक माहौल होता है जिसके अंदर ये तमाम फैसले होते हैं, ये किस्त आती है जाती है, इस तरह से नहीं होता कि आप IMF की कंडीशन भी मीट ना कर रहे हो और आप कह रहे हो कि हमारी मईशत दिवालिया होने की तरफ जा रही है और दुनिया हमारी दिवालिया होती मईशत में पैसे डाले, नहीं कोई डालता। ये एक बड़ी सादा सी साइंस है। खैर एनीवे, अब जो बात है कि इस तमाम में लेकिन क्या फिर Technocrat Govt आएगी? जी नहीं, Technocrat Govt नहीं आएगी। Technocrat Govt उसकी वजह है, देखिए अभी जो नए आर्मी चीफ आए हैं जनरल Asim Munir, उन्होंने अभी 29 नवंबर को तो चार्ज संभाला है, उनको कल एक माह हुआ है आर्मी चीफ बने हुए। वो एक माह के अंदर अंदर इतना बड़े फैसले ले लेंगे, एक सियासी हुकूमत का बोरिया बिस्तर लपेटेंगे, एक अपनी मर्जी के टेक्नोक्रेट चुन के लाएंगे जिसमें वो शब्बर ज़ैदी साहब जैसे लोगों से मुशावरत उन्होंने की हुई होगी। मतलब सोचिए ना, इस मुल्क को एक अरसे से हम ये शब्बर ज़ैदी साहब, इशरत, डॉक्टर इशरत हुसैन साहब, इन लोगों के हाथ चढ़े हुए हैं। इशफाक, वो क्या नाम है, अकील करीम ढेडी, वो मोहम्मद अली टब्बा, और ये कौन लोग हैं? हमेशा फौजी इस्टेब्लिशमेंट इन्हीं बिजनेसमैन के साथ मुशावरत कर रही होती है और इन्होंने हमेशा मरवाया है। ये हमेशा अपना इंटरेस्ट देखते हैं, मुल्क का इंटरेस्ट नहीं देखते। अगर फौजी इस्टेब्लिशमेंट ठीक लोगों के हाथ लगी हुई होती तो पिछले दौर में अब्दुल हफीज़ शेख साहब बन जाते, आ, मान जाते, अब्दुल हफीज़ पाशा साहब जो Lahore में होते हैं वो मान जाते फाइनेंस मिनिस्टर बनने पे। वो माने इसलिए थे, उन्होंने कहा भाई ये गलत फैसला आप करवाने के लिए मुझे लाना चाह रहे हैं, मैं मुल्क नहीं चलाऊंगा इस तरह से। तो ये आपको एक चीज़ समझने की ज़रूरत है, ठीक है। तो अब चीज़ ये है कि जो कोई भी हालात हैं, Technocrat सेटअप तो नहीं आ रहा। अगर Technocrat सेटअप आना होता तो ये समझे नून लीग की सियासत ख़त्म है फिर, क्योंकि फिर नून लीग कल को किस मुंह से जाके अवाम में बात करेगी कि भाई हम तो डिलीवर कर नहीं सके थे इसलिए हमारा बोरिया बिस्तरा लपेटा गया, तो अब हमें पाँच साल के लिए हुकूमत दो तो हम ताकि डिलीवर करें। लोग कहेंगे भाई आठ माह में तुम लोग हुकूमत छोड़ के भाग गए थे टेक्नोक्रेट्स के हवाले करके, और उन टेक्नोक्रेट्स ने हमें पकड़ के ज़िबा कर दिया। तो अभी तो इस वक्त जनरल Asim Munir जो हैं वो उनकी प्रायोरिटीज़ दो तीन चीज़ें हैं जो वो कर रहे हैं। एक, फ़ौज के अंदर जो जनरल फैज़ और जनरल Qamar Javed Bajwa और Imran Khan की सूरत में जो फ़ौज के इदारे के अंदर जो एक तकसीम आई और वो सियासी तकसीम थी, उसको ख़त्म किया जाए, ये उनकी पहली प्रायोरिटी है। दूसरा, वो इसके लिए अपने की लोगों को की पोजीशंस पर ला रहे हैं, एक चीज़ें डिसाइड कर रहे हैं। <coughs> तीसरा, वो अब मुल्क में दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बहुत बड़े पैमाने पर एक ऑपरेशन लॉन्च करने जा रहे हैं और उसके लिए जो लास्ट कोर कमांडर meeting हुई उसमें बड़ी डिटेल में डिस्कशन हुई। उसमें यह भी डिस्कस हुआ कि टीटीपी का थ्रेट कितना बड़ा है, अफ़गान तालिबान को किस हद तक हम कर सकते हैं। ये भी डिस्कस हुआ कि जो एक और जो परेशान कुन सूरत हाल जो उसमें ब्रीफ किया गया वो ये थी कि जो बलोच अलहदगी पसंद ग्रुप है उनके भी अब टीटीपी से मामलात तय पाने लग गए हैं और वो टीटीपी पाकिस्तानी रियासत से यानी कि फ़ौज से लड़ने के लिए सेम पेज पर आते जा रहे हैं और एक दूसरे से तआवुन करने लगे हैं। तो इसके ऊपर फिर एक ग्रैंड ऑपरेशन की बात की गई जो किया जाए आ, Balochistan और जो Pakistan के कबायली, साबका कबायली इलाका जात हैं, यानी कि नॉर्थ वज़ीरिस्तान, साउथ वज़ीरिस्तान, बाजौर, औरकज़ई एजेंसी, दीर, स्वात, इन बेल्ट्स में ये एक बड़ा ऑपरेशन लॉन्च करने की महमंद एजेंसी, ये एक बात की गई है। उसके लिए फिर उनको जाहिर बात है एक सपोर्ट की भी ज़रूरत है। वो सपोर्ट उनको फिर मिल सकती है एक सियासी हुकूमत से। टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत ये सपोर्ट नहीं दे सकती। और इसी के लिए वो कोर कमांडर मीटिंग के बाद कल जाके वो प्राइम मिनिस्टर Shehbaz Sharif से मिले थे और उन्होंने वहाँ पर दरख्वास्त की थी कि हमें सियासी सपोर्ट की ज़रूरत है, जिस पर आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया गया। और उस इजलास में भी ये सूरत हाल ज़ेर गौर आई। उसमें यह भी देखा गया कि पिछले जो कबायली इलाका जात में जो ऑपरेशन किए गए उस पर बड़े पैमाने पर नकल मकानी हुई, लोगों को बे अपने घरों से बेघर होना पड़ा और वो फिर जाके बड़े जिसे कहते हैं बुरे हालात में भी उनमें से फैमिलीज रहीं। और फिर जब वो इलाके क्लियर करवा लिए गए तो उन लोगों को जब वापस आबाद करने के लिए लाया गया तो वहाँ पर बारूदी सुरंगों का इशू था, वहाँ पर लोगों को बहुत ज़्यादा सख्त सिक्योरिटी चेकिंग और दूसरे मराहिल से गुजरना पड़ा, जिससे वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोगों में ग्रीवेंसेस पैदा हुए। और जिस उन्हीं ग्रीवेंसेस जो कि एक जायज़ ग्रीवेंसेस थे उनकी बुनियाद पर पीटीएम मूवमेंट खड़ी हुई, जिसके मंजूर पश्तीन साहब की आवाज़ आज सबसे तवाना आवाज़ है उन कबायली इलाका जात में। और ये सब कुछ बकवास है, झूठ है कि उनको फॉरेन फंडिंग है, ये है वो है। वो बिल्कुल एक जिसे कहते हैं लेजिटिमेट लीडर है, जायज़ आवाज़ है। मंजूर पश्तीन साहब हों, मोहसिन दावर साहब हों, अली वज़ीर साहब हों, अफरासियाब खटक साहब हों, ये सब लोग हकीकी नुमाइंदे हैं उस इलाके के ग्रीवेंसेस के। तो वो उन जिसे कहते हैं एक नए कबायली इलाका ऑपरेशन से फिर इतने लोगों को अगर बेघर करना पड़ा तो वो फिर ग्रीवेंसेस फिर से बढ़ेंगे और फिर उसका उसके नताइज होते हैं। तो उस पर बड़ी तफसीली गौर किया गया कि वो किस तरीके से ऑपरेशन किया जाए कि जो मुकामी आबादी है अगर उसको बेघर होना पड़े तो उसको कहाँ पर आबाद किया जाए और इस दफ़ा ऑपरेशन में क्या चीज़ें बहुत मोहतात होकर की जाएँ कि लोगों में, मुकामी आबादी में, ये के पी की हद तक बात हो रही है, ग्रीवेंसेस पैदा ना हो। तो इस पर भी बात की गई। इसके अलावा अफ़गानिस्तान पर बात की गई कि अब तालिबान वहाँ पर मौजूद हैं और वो पाकिस्तानी रियासत को नहीं सुन रहे, तो उनके ऊपर भी देखा जाए कि उनका साथ किस तरह से अब डील करना है आपने। तो वो सब भी बातचीत हुई वहाँ पर। और वहाँ पर हिना रब्बानी खर साहबा ने ब्रीफ किया कि जब वो काबुल गई तो किस तरह की बातचीत हुई। आपको पता ना, हिना रब्बानी खर साहबा जब काबुल गई तो काबुल में इस वक्त हक्कानी जो हैं हक्कानी फैमिली, उनमें और जो मुल्ला याकूब हैं, जो मुल्ला उमर के साहबजादे हैं, उनमें शदीद टसल है। तो हक्कानीज कहलाते हैं एक ग्रुप, मुल्ला याकूब याकूब दूसरा ग्रुप, क्योंकि मुल्ला याकूब तालिबान के अमीर बनना चाहते थे, लेकिन ये हक्कानीज ने नहीं बनने दिया था और वो अखुनज़ादा बन गए अमीर। तो मुल्ला याकूब के अंदर वो ग्रज तो है और वो इनको Pakistan की प्रॉक्सी कहते हैं। तो ये भी डिस्कस किया गया कि वो हिना रब्बानी खर साहिबा गई तो जो उन्होंने हक्कानी और दीगर जो इंटरिम गवर्नमेंट के लोग थे उनसे तो मुलाकात हुई, लेकिन जब मुल्ला याकूब से मुलाकात का बारी आई तो मुल्ला याकूब ने मिलने से इनकार कर दिया। तो मुल्ला याकूब और ये जो इनके ज़ेर असर कमांडर्स हैं वो बहुत हद तक एंटी Pakistan पॉलिसीज़ भी लेकर चल रहे हैं और जो टीटीपी और दीगर गिरोह हैं उनको उनकी छतरी भी हासिल है। और अगर ये खलीज बड़ी हक्कानी और मुल्ला याकूब में, तो ये हो सकता है ऐसी डिवाइड भी हो जाए कि हो सकता है कि ये जो तमाम फैक्शन है बशमूल टीटीपी, ये एक हो जाए और Pakistan के लिए मज़ीद मुश्किलात बढ़ें। तो इन तमाम अमूर पर भी गुफ्तगू हुई वहाँ पर। इसके अलावा जो आ, Pakistan की माशी सूरत हाल है उस पर बात हुई, क्योंकि ज़ाहिर बात है पहले तो हम जो ऑपरेशंस कर रहे थे और अफ़गानिस्तान में क्योंकि अमरीकी फ़ौज मौजूद थी, उनको चाहिए था कि दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाहें ख़त्म हों, तो वो उन हमारे मिलिट्री ऑपरेशंस को फ़ंड भी करते थे। लेकिन अब अमेरिका अफ़गानिस्तान में मौजूद नहीं, हमारे मिलिट्री ऑपरेशंस की अमेरिका को उस तरह ज़रूरत नहीं है, तो अब वो उस तरह से हमें फ़ंड करने को तैयार नहीं है, क्योंकि हमारी हुकूमत और जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है ये अमेरिका और बैनुल अक़वामी बरादरी से इस दहशतगर्दी के इस आ, जो अफरीत है इसको ख़त्म करने के लिए बातचीत कर रही है और चाह रही है कि हमें कुछ उस सूरत में अगर इमदाद ना दी जाए तो कम अज़ कम IMF की कंडीशंस को ही रिलैक्स किया जाए ताकि हमारे मुल्क में जो फ़ॉरेन डॉलर का इनफ्लो है वो बढ़े, हमारे फ़ॉरेन रिजर्व्स बढ़े। तो उससे ये होगा कि मुल्क के माशी हालात बेहतर होंगे तो Pakistan को ये दहशतगर्दी के खिलाफ बड़ी जंग लड़ने में आसानी रहेगी। इस पर भी बातचीत हुई क्योंकि Bilawal Bhutto भी अभी रिसेंटली बैरूनी दौरे किए हैं उन्होंने और सब इन चीज़ों पर बातचीत होती रही है। अमेरिका भी वो गए हैं, दीगर भी ममालिक उन्होंने विज़िट किए हैं रिसेंट पास्ट में। इसके अलावा जो चीज़ है उसके बाद अब एक तो कंसेंसस है कि एक मिलिट्री ऑपरेशन तो लाजमी होगा। इस मिलिट्री ऑपरेशन की क्या रिपरकशंस होंगे ये तो आने वाले दिन बताएंगे। लेकिन इसमें जो Balochistan का अंसर है ये बड़ा संजीदगी से देखने की ज़रूरत है। Balochistan में पिछले कुछ सालों में Pakistan ने पिछली दो दहाइयों में जो पॉलिसियां अख्तियार की हैं, जिस बड़े पैमाने पर बलोच माओं के बेटे हमने लापता किए हैं, बलोच बहनों के भाई हमने लापता किए हैं, बलोच बच्चों के बाप हमने लापता किए हैं, वो एक बहुत बड़ा एक मसला बन गया है इस टाइम Balochistan में। और अगर हम, जिससे अलहदगी पसंद तहरीक को बहुत ज़्यादा हवा मिली है, बल्कि अफरादी कुव्वत भी मिली है उन जज्बात की वजह से जो इस वक्त Balochistan में पाकिस्तानी रियासत के बारे में पाए जाते हैं, तो अगर हम एक और मिलिट्री ऑपरेशन करने जा रहे हैं वहाँ पर, जिसमें अब इस तरह हम Balochistan को भी साथ करना चाह रहे हैं बहुत बड़े पैमाने पर मिलिट्री ऑपरेशन टीटीपी जैसा बलोच अलहदगी पसंदों के खिलाफ भी, और उसमें अगर हम फिर से Balochistan में लोगों को उसी तरह से अगवा करते हैं, लापता करते हैं, मस्खशुदा लाशें मिलती हैं, तो यकीन कीजिए आगे हमने Balochistan को अपने से बहुत दूर कर दिया है। खुदा ना करे मेरे मुंह में खाक, लेकिन ये ना हो कि उसके बाद हम Balochistan को खो दें। Balochistan के बारे में पाकिस्तानी रियासत को बहुत सोच समझ के फ़ैसला करने की ज़रूरत है और उसके लिए वहाँ पर मिलिट्री ऑपरेशन नहीं, अलहदगी पसंद बलोच लीडर से बात करने की ज़रूरत है, बलोच कौम परस्तों को इंगेज करने की ज़रूरत है, उनके ज़रिए बातचीत का डोल वापस डालने की ज़रूरत है। और मैं फिर कहूँगा, जितने हमारे बलोच हमारे पास हमारी जेलों में बंद हैं लापता, खुदारा उन सबको छोड़ दीजिए, सबको छोड़ दीजिए, बिला तफरीक छोड़िए, कोई अगर किसी में मुलव्विस भी था तो छोड़ दीजिए। इन बलोच माओ के पास जिस जिस शहर का बच्चा आपने छोड़ना है उस शहर का जो सीनियर एक फ़ौजी ऑफिसर हो, चाहे वो एफसी का हो या फ़ौज का हो, एक एमआई या आईएसआई का नुमाइंदा हो, एक लोकल एमएनए और एमपीए हो, ये लोग उस माँ के घर जाएं, उनका बेटा वापस करें, उनके पैरों को हाथ लगा के माफ़ी मांगें और कहें गलती हो गई थी, ले गए थे, लेकिन आइंदा नहीं ये करेंगे। और फाइनेंशियल कंपनसेशन भी दें, क्योंकि वो इतना साल वो बंद रहा तो उस घर के माशी हालात कैसे चले होंगे। और आप फाइनेंशियल कंपनसेशन देंगे तो हो सकता है वो कोई कारोबार करे, कारोबार करेगा तो वो उसकी ज़िंदगी नॉर्मल हो जाएगी, वो फिर अपने घर को चलाने का सोचेगा, वो बंदूक उठा के लड़ने का नहीं सोचेगा। तो खुदारा ये सोचिए, अपना ख्याल रखिए, सलामत रहिए, अल्लाह हाफिज़।